हेलो वरीवन, स्वागत आप सभी का The Good Food Show में वेद हिमान शुतियागी और अगर आप लोगों ने पंजाब और नोर्थ हिंडिया की किसी डिश का बहुत जादा नाम सुना होगा तो ये है वो डिश जिसका नाम है बटर चिकन तो सबसे बड़े ले लेते हैं, आदा किलो बोनलेस चिकन और इसको मारिनेट करने के लिए लेते हैं, दो बड़े चम्मच सरसो का तेल और दो छोटी चम्मच देगी मिर्च इसमें हम डालेंगे दो चम्मच अधरग लसन का पेस्ट एक चम्मच जीरा पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर थोड़ी सी हल्दी, स्वाद अनुसार काला नामक और एक चम्मच गरम मसाला थोड़ा सा कटा हुआ फ्रेश धनिया और आखिर में इसमें डालेगी थोड़ी सी दही और नीमू का रस तो आई इसको रख देते हैं अब दो से तीन घंटे के लिए मैरिनिट होने तो आई अब हम बना लेते हैं बटर चिकन का ग्रेवी बेस तो पैन में हम ले लेते हैं दो चम्मच तेल और थोड़ा सा जीरा जीरा भूनने के बाद उसमें डालेंगे हम तीन से चार कटी हुई प्याज तीन से चार बारी कटी हुई हरी मिर्च तो आप डालेंगे इसमें कटा हुआ लस्सन और ग्रेट किया हुआ अदरक इसमें हम डालेंगे दो से तीन साबुत लाल मिर्च और इन सब सामागिरी को हम कर लेंगे सोटे और इसमें डालते हैं अब टमाटर की प्योरी और प्योरी करा हुआ काजू नमक अपने स्वाद अनुसार और बटर आप चाहें तो जादा डाल सकते हैं जिनको जादा मक्षन खाने की आदत है पर मैं इसमें डाल रहा हूँ तीन से चार बड़े चमबच और धीमियाज पर इसकोम पकने देंगे 20-25 मिनट तो आईए हमारा ग्रेवी बेस तैयार हो चुका है अब इसको हम मिक्सी में ग्राइंड कर लेते हैं तो फाइनल स्टेप लेने से पहले हम अपने मेरिनेट की हुए चिकिन को बटर में सौटे कर लेते हैं तो चिक्किन को हम बहुत जादा पकाएंगे नहीं जब उसके उपर कलर हलका सा चड़ने लग जाए तब हम उसको निकाल लेंगे तो आईए अब हम बना लेते हैं अपना बटर चिकन तो पैन में डालेंगे हम एक चमच थेल, दो चमच बटर, एक कटी हुई प्याज, अधरक और लसन और इसको हम करेंगे सोटे तो धीमियाज करके इसमें डालेंगे हरे मिर्च, थोड़ी सी देगी मिर्च और एक से डेड़ मिनट तक इसको पकाने के बाद उसमें एड़ करेंगे ग्रेवी का बेस तो ग्रेवी की कौंटिटी अगर आपको बढ़ानी है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी भी आड़ कर सकते हैं अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा शहद बटर चिकन के मिठास के लिए और इसको पकाएंगे हम 15-15 मिनट के लिए तो आईए अब डाल लेते हैं इसमें चिकन जो की है इन मसल्स का राज और इस बटर चिकन का राज भी तो इसको हम 5-10 मिनट तक पकाएंगे क्योंकि हमने इसको पहले से ही सोटे किया हुआ है और इसके टेस्ट को और बढ़िया बनाने के लिए इसमें डाल रोमे थोड़ा सा और मक्कन और उपर से थोड़ी सी फिटी हुई क्रीम तो आईए हमारा बटर चिकन तयार हुआ है इसको हम गार्निश कर लेते हैं थोड़े से कटे हुए हरे दनिये से और थोड़ी सी क्रीम से तो सच बताओ तो बटर चिकन मैंने दूसरी या तीसरी वर बनाया है और आज इतना स्वात बनाया कि मुझसे रुका नहीं जा रहा है मैं तो खाऊंगा ही और साथ में अपने दोस्त आसा जो मारे एडिटर साव हैं उनको भी खिलाऊंगा आओ आसा तो आज हम दोनों मिलक खाएंगे बटर चिकन तो इसी तरीके से मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में ओन दा गूट फूट शोवेद हिमान शुतियागी